Hey guys, good morning, welcome to new video. इस वीडियो में आप देखेंगे जो आप में से ही एक साथी ने हमसे कमेंट करके एक सवाल पूछा है और वो divide का सवाल है जो कि आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है। तो इसे हमें divide करना है 8000 को 45 से। तो कैसे divide करेंगे, बहुत ही आसानी से आप इस वीडियो में समझेंगे। 45 का पहाड़ा किसी को भी याद नहीं होता है, उसके बाद भी आप इसे बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ इस सवाल को ध्यान से समझना है कि कैसे करते हैं, क्या प्रोसेस होता है। उसके बाद आप किसी भी तरह के सवाल को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए, सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, अगर आप यहाँ पे देखें कोई नंबर अगर छोटा होता, मान लीजिए उसका पहाड़ा आपको याद है, तब आप क्या काम करते, तब आप ये काम करते कि इसका पहाड़ा इतनी बार पढ़ते कि 80 आए या 80 से कम आए। 80 ही क्यों आए, पहली बात तो ये है, ये दो अंक में लिखा हुआ है इसलिए हम दो अंक को देखेंगे अंदर वाले, ठीक है। तो 45 का पहाड़ा कितनी बार पढ़ें कि 80 आ जाए, मगर इसका पहाड़ा तो हमको आता नहीं है। तब हम किस तरह से सोचेंगे, हम इसके आखिरी के एक नंबर को छोड़ देंगे, 5 को, सिर्फ 4 को देखेंगे, 4 का पहाड़ा हमें आता है। अब हमने इसके एक आखिरी के नंबर को छोड़ दिया तो 80 पहले देख रहे थे, तो 80 के आखिरी के एक जीरो को छोड़ दीजिए तो सिर्फ 8 बचा। अब 4 का पहाड़ा कितनी बार पढ़ें कि 8 आए या 8 से कम आए, तो 4 का पहाड़ा हम 2 बार पढ़ेंगे, 8 आ जाएगा। बहुत ही आसानी से हमने पता कर लिया कि 2 बार ही पहाड़ा पढ़ना पड़ेगा। लेकिन आप थोड़ा सा दिमाग भी लगा लीजिएगा कि यहाँ पे 45 है, ये तो बहुत ही आसान है। अगर आप 45 45 दो बार पढ़ेंगे तो 90 हो जाएगा, लेकिन लिखा यहाँ पे 80 है, लेकिन हमने अंदाजा लगा के 2 लिखा है तो ठीक है, 2 का आप इसमें मल्टीप्लाई करिए और इसके नीचे लिख दीजिए तो 90 ही आएगा। तो ये तो हमें बहुत ही आसान है इसलिए पता चल गया। मान लीजिए कठिन होता तो हम 2 का भी इसे मल्टीप्लाई करके देखते तो कितना आता, 90 आता। 90 आ रहा है, ज्यादा आ रहा है तो 2 को यहां से हटाएंगे और हटाने के बाद हम क्या करेंगे, एक नंबर कम लेंगे, उससे एक कम ले लिया। अब एक कैसे मल्टीप्लाई करके इसके नीचे लिख दीजिए तो 45 ही आएगा। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। फिर अगला स्टेप क्या करेंगे, ध्यान से समझिएगा, लाइन को खींचेंगे और इसको घटाएंगे। यहाँ 10 में से 5 गया तो बचा 5, यहाँ बचा 7, 7 में से 4 गया तो बचा 3, यहाँ 35 बच गया। उसके बाद अगला स्टेप क्या करते हैं, अगला जो भी नंबर है वो नीचे उतार लिया जाता है, उतार लिया। अब फिर से इसका पहाड़ा कितनी बार पढ़ें कि 350 आए या 350 से कम आए। फिर वही बात, इसका पहाड़ा हमें आता नहीं है, हमें सिर्फ 4 का पहाड़ा आता है। तो 4 का पहाड़ा कितनी बार पढ़ें कि 35 आए या 35 से कम आए, तो 4 अट्ठे 32 होता है। 4 का पहाड़ा हम पढ़ें कितनी बार, 8 बार पढ़ें तो 32 आ जाएगा, अंदाजा हमने लगा लिया। तो अब इस ऊपर वाले नंबर से कम आ रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, 8 का इसे मल्टीप्लाई करके इसके नीचे लिख देंगे। 9 बार पहाड़ा पढ़ नहीं सकते क्योंकि ज्यादा हो जाएगा, 4 9 36 तो गलत हो जाएगा, ज्यादा नहीं आना चाहिए, जितना लिखा है वो आए या उससे कम आए। अब 8 का इसे मल्टीप्लाई करके इसके नीचे लिखते हैं, देखते हैं कितना आता है।
तो 8 5 40 की 0 हासिल लगी 4 और 8 चौक 32 और 4 36 होता है। ये देखिए आपके सामने ये नंबर जो हमने इसमें मल्टीप्लाई किया तो ज़्यादा हो गया। अगर ज़्यादा हो जा रहा है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, हमने सिर्फ ये नंबर अंदाज़ा लगाकर लिखा था। इस नंबर को हटा दीजिए 8 को, उससे एक नंबर कम ले लीजिए, 7 ले लीजिए, 7 यहाँ लिखिए और 7 का इसमें मल्टीप्लाई करिए और इसके नीचे लिख दीजिए, तब अब बिल्कुल सही आंसर आएगा आपका। यहाँ देखिए 7 पंजे 35 की 5 हासिल लगी 3, 7 चौक 28 और 3 31 होता है, ये लिख दिया, 315 आ गया, ऊपर 350 था, कम है, ठीक है। फिर क्या करेंगे, लाइन को बढ़ा खींच के इसको घटाएंगे, यहाँ बचा 5, यहाँ 4 में से 1 गया, बचा 3, यहाँ पर कुछ भी नहीं। घटाने के बाद फिर से लाइन को आगे बढ़ाएंगे और अगला नंबर नीचे उतार लेंगे। फिर से 350 आ गया, यहाँ भी 350 था तो हमने 7 बार पहाड़ा पढ़ा तो 315 आया। इसका मतलब फिर से पहाड़ा 7 बार पढ़ेंगे और इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो 315 ही आएगा। फिर क्या करेंगे, लाइन को खींच के घटाएंगे, यहाँ बचा 5, यहाँ 3, यहाँ पर कुछ भी नहीं। घटाने के बाद लाइन को आगे बढ़ा के अगले नंबर को फिर से नीचे उतारेंगे। ये वाला जो नंबर था तो यहाँ पर हम उतार चुके हैं, अब इसके आगे कोई भी जीरो नहीं बचा है। तब हम क्या करेंगे, अपने मन से अगर यहाँ पे लाइन को आगे बढ़ाएंगे, आगे कोई नंबर नहीं है तो अपने मन से यहाँ पे एक पॉइंट लगाएंगे। जैसे ही पॉइंट लगाएंगे, पॉइंट की वजह से आप यहाँ पर एक जीरो लगा सकते हैं। अब ये हो गया 350। अब इसका पहाड़ा फिर से हम पढ़ेंगे 7 बार और आएगा 315। फिर लाइन को खींचेंगे, घटाएंगे, बचा 5, यहाँ 3, यहाँ पर कुछ भी नहीं। घटाने के बाद फिर से लाइन को आगे बढ़ाएंगे और अगले नंबर को नीचे उतारेंगे, मगर आगे कोई नंबर है नहीं तो हम क्या करेंगे, फिर से अपने मन से यहाँ पर यहाँ पॉइंट लगा हुआ है तो पॉइंट की वजह से एक जीरो फिर से लगा सकते हैं। अब फिर से इसका पहाड़ा हम 7 बार पढ़ेंगे और 315 आएगा, घटाएंगे कुछ भी नहीं, यहाँ पे 35 फिर से बच जाएगा। तो इस तरह से आप इसे जितना भी आगे चाहें उतना सॉल्व कर सकते हैं। पॉइंट की वजह से हर बार आप एक जीरो यहाँ पर लगा सकते हैं। तो इस तरह से इस सवाल को आप कर सकते थे। तो मुझे उम्मीद है आपको ये सवाल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। मैं फिर हाजिर होऊंगा किसी और नई वीडियो में। जब तक के लिए बने रहिए jak sir के साथ।